अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to Tarannum's Kitchen and Vlogs. तो आज हम बनाने वाले हैं mutton khichda bawarchi style Muharram special. तो चलिए रेसिपी को देखना स्टार्ट करते हैं। ये हम ले लेंगे कुछ दाल, थोड़ी सी मसूर की दाल और थोड़ी सी तुअर की दाल और थोड़ी चने की दाल और ये पीली मूंग और सफ़ेद मूंग की दाल है, सब सेम क्वांटिटी में है ये। और ये कुछ, ये थोड़े से चने हैं, काले चने, थोड़ा सा लोबिया और थोड़ा सफ़ेद मटाना और ये जौ है थोड़ा सा। ये सब भी सेम क्वांटिटी में लेंगे। क्वांटिटी वगैरह आप आपके हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हैं। अभी हम इसे अलग एक प्लेट में, एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और ये जो दाल है उसे अलग ट्रांसफ़र करेंगे। और ये चावल और ये कुटा हुआ गेहूँ है, इसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा कर देंगे। और ये जो हमने फर्स्ट प्लेट में जो सारी दाल दाल रखी थी ये उसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से तीन से चार पानी से वॉश करके इसे ओवरनाइट भिगाने रख देंगे। और फिर अभी हम सेकेंड डे ये कुकर में पहले हम जो लोबिया, काले चने, सफ़ेद वटाना और जौ था जो, उसे हम फिर से वॉश करके कुकर में ऐड कर देंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और पानी ऐड कर देंगे कि ये पूरी तरह से अच्छे से गल जाए। पौना लीटर तक पानी ऐड कर देंगे इसमें। पानी वगैरह आप आपके हिसाब से ऐड करना, क्योंकि चने वगैरह थोड़े हार्ड होते हैं, इसे गलने में थोड़ा टाइम लगेगा। जब सीटी आने लग जाए तो गैस की फ्लेम लो करके पंद्रह मिनट तक पकने देंगे कि दाल सॉरी चने वगैरह अच्छे से गल जाए। फिर हम दूसरे प्रेशर कुकर में चार बड़े चम्मच तेल के ले लेंगे। ये चार बड़ी साइज़ की प्याज है, इस तरह से स्लाइस कट की हुई, इसका बिरिस्ता हम बना लेंगे। और ये देखिए जब पूरी तरह से ब्राउन हो जाए तो हम थोड़ी सी प्याज इसमें से निकाल लेंगे और साइड में रख लेंगे। अभी हम इसमें mutton ऐड कर देंगे। ये पौना किलो mutton है, सेवन फिफ्टी ग्राम्स mutton ऐड करके इसे अच्छे से भून लेंगे थोड़ा एक से दो मिनट के लिए। और यहाँ पे अभी हम कुछ खड़े मसाले ले लेंगे। एक चम्मच ज़ीरा, पाव चम्मच शाह ज़ीरा, एक बादियाना फूल, तीन हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, चार लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च और दो तेज़ पत्ते दो से तीन ले लेंगे। और ये भी इसमें डालकर अभी इसे अच्छे से हम भून लेंगे। तीन चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। तीन बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके अच्छे से भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए कि अदरक लहसुन की स्मेल चली जाए।
इसके बाद अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच। एक छोटा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। तीखा और नमक आप आपके हिसाब से ऐड करना। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे। इसमें थोड़ी सी हींग भी ऐड कर देंगे, ये ऑप्शनल है। एक बड़ा चॉप किया हुआ टमाटो ऐड कर देंगे, दो चम्मच दही के ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से अभी भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। अभी इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर लिड लगाकर पकने देंगे। गैस की फ्लेम लो करके जब सीटी आने लग जाए गैस की फ्लेम लो कर देंगे और पंद्रह मिनट के लिए पकने देंगे कि गोश्त गल जाए अच्छे से। पंद्रह मिनट बाद हम लिड हटा देंगे सीटी निकाल कर और ये देखिए गोश्त हमारा गल गया है। अभी हम उसी प्रेशर कुकर में ये जो दाल वगैरह थी, राइस जो हमने सोक किए थे, उसे अब हम इसमें ऐड कर देंगे और ये जल्दी गल जाएगा, इसलिए इसे अभी हम बाद में इस इसे हमने रखा है गलाने के लिए। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और पानी ऐड कर देंगे, चार से पाँच हरी मिर्च ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पुदीना और हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। और अभी इसका लिड लगाकर जब इसकी सीटी आने लग जाए तो दस मिनट तक इसे स्लो फ्लेम पे पका लेंगे कि पूरी तरह से गल जाए। और ये लोबिया, काला चना वगैरह ये जो था ये पूरी तरह से गल गया है माशाल्लाह से। एक बार देखिए चेक कर लेंगे। और गोश्त को हमने पतीली में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसे हैंड ब्लेंडर की हेल्प से बस एक दो बार विस्क कर लेंगे कि ब्लेंड कर लेंगे और इसे एकदम दाल जैसा मैश नहीं करेंगे, थोड़ा अक्खा अक्खा ही रखेंगे। अभी हम गोश्त में जो है एक चम्मच गरम मसाले गरम मसाले का पाउडर ऐड कर देंगे और अच्छे से भून लेंगे एक मिनट के लिए। अभी इसमें हम ये काला चना वगैरह जो था ये इसमें पूरा ऐड कर देंगे। और ये भी देखिए हो गई या ये जो दाल वगैरह थी ये भी पूरी तरह से गल गई है। एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। इसे भी हम थोड़ा सा दरदरा सा ब्लेंड कर लेंगे, थोड़ा अक्खा अक्खा रखेंगे, इसे दाल की तरह पूरी पूरा मैश नहीं करेंगे। ये देखिए बस हल्का हल्का सा हम ब्लेंड कर लेंगे। इसे भी हम ऐड कर देंगे। ये ऑयल जो है अभी पूरा इसमें दाल में जो है मिक्स हो जाएगा, ज़रा भी ऑयल नहीं दिखेगा अभी। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक, डेढ़ चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक अब आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और थोड़ा सा केवड़ा वाटर ऐड कर देंगे, रोज़ वाटर और सॉरी रोज़ वाटर ऐड करेंगे। और ये देखिए माशाल्लाह से अब ये थोड़ी देर बाद जो है इसमें थिकनेस और आ जाएगी अपने आप। अब हम इसमें कोयले का फ्लेवर दे देंगे। कोयला अच्छे से चारकोल जो है गर्म कर लेंगे, उसे एक कटोरी में रख देंगे, ऊपर ऑयल या घी डालकर इसे ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। और हमारा Khichda जो है वो रेडी हो गया है बावर्ची स्टाइल। इसे अभी हम सर्व कर देंगे। और ऊपर से बिरिस्ता और पुदीना, हरा धनिया और लेमन स्क्वीज़ कर लेंगे। हमारी रेसिपी रेडी हो गई है। अगर अच्छी लगी है तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।